आप लोग देखते हैं कि हमारी अर्थव्यवस्था यानी कि भारत की अर्थव्यवस्था को पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था economy बनाने की बात होती रहती है। तो अभी फिर से ये चर्चा में बना हुआ है। क्यों चर्चा में है, इस पर भी बात करेंगे। ये मिलियन ट्रिलियन का गणित क्या है, इस पर भी हम लोग बात कर लेंगे। और हमारी economy अर्थव्यवस्था के सामने बहुत सारी चुनौतियाँ भी हैं, उन चुनौतियों को भी हम लोग देख लेंगे। और कुछ हमारे लिए पक्ष में भी कारक हैं, उन कारक को भी हम लोग देखेंगे। और जीडीपी और पीपीपी ये क्या होता है, क्योंकि ये भी काफ़ी सुर्खियों में बने रहते हैं, तो ये शब्दों के बारे में भी हम लोग बात करेंगे। और आप लोगों से कहता हूँ कि NCERT आप लोग ज़रूर पढ़िएगा, उससे इस तरह के जो टर्म्स होते हैं ना, जो शब्द होते हैं ना, उन्हें आप लोग बहुत बेहतर तरीके से समझ पाते हैं। अभी इसलिए आप देखिए ये हमारा प्यारा भारत है और अपने पड़ोसियों में देखें तो पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चाइना, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार, ये सभी हमारे पड़ोसी हैं। और आप सभी जानते हैं कि पाकिस्तान पहले हमारा ही हिस्सा था, उन्नीस सौ सैंतालीस में हमसे अलग होकर गया था। और जो बांग्लादेश आज के समय में आप लोग देख रहे हैं ना, ये भी पहले पाकिस्तान का हिस्सा हुआ करता था, लेकिन उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था और बांग्लादेश आज़ाद हुआ था उस समय। अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ ने वित्त वर्ष 2023 के लिए भारत के सकल घरेलू उत्पाद के विकास के अनुमान को घटाकर 6.8% कर दिया है, जो पहले 7.4% अनुमान था। और ये डायरेक्ट ही क्वेश्चन पूछ लेगा कि वित्त वर्ष 2023 के लिए भारत के सकल, सकल घरेलू उत्पाद को आईएमएफ ने कितना रखा है, 6.8%। अब आप लोग कहोगे कि ये आईएमएफ क्या है, तो आपको बता दूं संयुक्त राष्ट्र की एक प्रमुख एजेंसी है, एक अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थान है और इसकी स्थापना 27 दिसंबर 1945 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी यूएसए में देखने को मिल जाएगा। इसका उद्देश्य यही है कि अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक सहयोग को बढ़ावा देना, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को सुगम बनाना, स्थायी आर्थिक विकास को बढ़ावा देना, भुगतान संतुलन की कठिनाइयों का सामना कर रहे जो भी सदस्य हैं उन्हें संसाधन उपलब्ध कराना और अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संकटों से बचाव करना। ठीक है, तो याद रखिएगा। भारतीय अर्थव्यवस्था 2022 में 3.5 ट्रिलियन डॉलर की जीडीपी के साथ दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था के रूप में उभरी है। पहले नंबर पर आप देखते हैं कि अमेरिका है और हम लोग पांचवें नंबर पहुंच, पहुंच चुके हैं, जो 2024-25 तक 5 ट्रिलियन डॉलर की लक्ष्य हासिल करने की आकांक्षा रखती है। हम लोगों ने लक्ष्य रखा हुआ है कि 2024-25 तक हम लोग 5 ट्रिलियन डॉलर का लक्ष्य हासिल कर लेंगे।
ये आप देखिए डॉलर अमेरिकी मुद्रा है, आप सभी जानते हैं। और देखिए मिलियन की अगर हम लोग बात करें ना, एक मिलियन बराबर होता है दस लाख, या आप लोग कह सकते हैं कि दस लाख बराबर एक मिलियन होता है। और ट्रिलियन की अगर वहीं हम लोग बात करें तो एक लाख करोड़ बराबर होता है एक ट्रिलियन, या आप लोग कह सकते हैं कि एक ट्रिलियन बराबर दस खरब होता है। ये आप लोग याद रखिएगा, क्योंकि ये मिलियन ट्रिलियन चर्चा में बने रहते हैं ना, उन्हीं की बात हो रही है। विश्व Bank और OECD जैसी अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियों ने भी अपने विकास अनुमानों को कम कर दिया है भारत की विकास दर को। और इसमें विश्व Bank की, वर्ल्ड Bank की अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे ये भी अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थान है। इसकी स्थापना की अगर बात करें तो आप देखेंगे कि दिसंबर 1944 में हुई थी। वॉशिंगटन डीसी यूएसए में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। ये आप देखें अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थान है जो निम्न और मध्यम आय वाले देशों की सरकारों को पूंजी परियोजनाओं को आगे बढ़ाने के उद्देश्य से ऋण और अनुदान प्रदान करती है। और इस तरह के जो राष्ट्रीय संगठन हो फिर चाहे अंतर्राष्ट्रीय संगठन हो, उनके बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर रखा करिएगा, उनसे क्वेश्चंस पूछ लेता है। OECD की अगर हम लोग बात करें तो इसे आप लोग देखेंगे organisation for economic cooperation and development इसका नाम है। पेरिस फ्रांस में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा और 30 सितंबर 1961 में इसकी स्थापना हुई थी। जापानी ब्रोकरेज फर्म नोमुरा का कहना है कि भारत की अर्थव्यवस्था 2000 फाइनेंशियल ईयर 2023 में लगभग 7% तक बढ़ सकती है, लेकिन वैश्विक आर्थिक मंदी के स्पिल ओवर प्रभाव के कारण फाइनेंशियल ईयर 2024 में 5.2% तक कम होने की संभावना है। आप लोग कुछ ये पॉइंट भी रखिए। ऐतिहासिक रूप में अगर हम लोग जाए ना, इतिहास में जाए ना, तो पहली से 19वीं सदी तक दो सहस्ताब्दियों में भारत दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था हुआ करता था। हम लोग सबसे दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था थे। अमेरिका, चाइना ये देख रहे हैं, इन्हें भी हम लोग पीछे छोड़े हुए थे। आज 2022 में भारत नॉमिनी, नॉमिनल जीडीपी तीन दशमलव तिरपन ट्रिलियन डॉलर के हिसाब से दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है और यह ग्यारह दशमलव पचहत्तर ट्रिलियन डॉलर के अनुमानित मूल्य के साथ क्रय शक्ति समानता के हिसाब से आप देखेंगे तीसरे नंबर पर आती है। और एक क्वेश्चन भी डायरेक्ट ही पूछ लेगा कि हमारी भारतीय नॉमिनल जीडीपी के हिसाब से हम लोग किस नंबर पर हैं, पांचवें नंबर पर हैं, और क्रय शक्ति समानता यानी पीपीपी के हिसाब से तीसरे स्थान पर है। भारत ने भुगतान संकट के गंभीर संतुलन के कारण उन्नीस सौ इक्यानवे में संरक्षणवादी आर्थिक नीतियों को छोड़ दिया और उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण सुधारों को लागू किया। 21वीं सदी की शुरुआत के बाद से वार्षिक औसत सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि 6 से 7 प्रतिशत रही है और 2013 से 2018 तक भारत चीन को पछाड़कर दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ने, बढ़ती हुई प्रमुख अर्थव्यवस्था था। जुलाई 2020-22 तक भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा यूनिकॉर्न बेस था, जहां 100 से अधिक यूनिकॉर्न का सामूहिक मूल्य 335 बिलियन डॉलर से अधिक है।
और अगर भारतीय अर्थव्यवस्था के सामने अगर बाधाएँ देखें, समस्याएँ देखें, तो महामारी ने भारतीय और वैश्विक अर्थव्यवस्थाओं को समान रूप से भारी झटका दिया है। जो कोरोना महामारी आई थी ना, इसने आप देखिए दुनिया भर की अर्थव्यवस्थाओं को प्रभावित किया है। भले ही दुनिया इस त्रासदी से उभरी हो, फिर भी कई चुनौतियाँ अभी भी बनी हुई हैं, इसका प्रभाव अभी भी बना हुआ है। आपूर्ति श्रृंखला की बाधाएँ पूरी तरह से खत्म नहीं हुई हैं। महामारी के दौरान विकसित अर्थव्यवस्थाओं द्वारा परिवारों को नकदी सौंपने की मुद्रास्फीति में भी वृद्धि हुई है। मुद्रास्फीति कहने का मतलब होता है कि देखिए महँगाई से लोग लगा लेते हैं, लेकिन याद रखिएगा इसका मतलब होता है कि मुद्रा की क्रय क्षमता में, क्रय शक्ति में गिरावट हो रही है। मान लीजिए कि पहले आप लोग जो काम पचास रुपए का कर ले रहे थे, उसी काम को अभी करने में सौ रुपये लग रहे हैं। काम तो उतना ही है, बस उसके लिए पैसे ज़्यादा देना पड़ रहा है, तो जो आपका रुपया है ना उसकी कीमत गिर चुकी है। इन दोनों ही स्थितियों को रूस यूक्रेन युद्ध से और बदतर बना दिया है। और आप देख रहे हैं यूक्रेन, रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध चल रहा है, पूरी दुनिया पर इसका भी प्रभाव देखा जा रहा है। फेडरल रिजर्व द्वारा आक्रामक ब्याज दर में वृद्धि से अमेरिका में आर्थिक विकास तो को खतरा है और इसका भारत पर प्रभाव पड़ सकता है। फेडरल रिजर्व अमेरिकी केंद्रीय Bank है, जिस तरह से हमारी रिजर्व Bank ऑफ इंडिया है ना, उसी तरह से। यह प्रभाव डॉलर की मजबूत होने से और बढ़ गया है, क्योंकि भारत इस मुद्रा में तेल और अन्य वस्तुएँ आयात करता है। हमारा जो व्यापार है ना, हम लोग डॉलर में ज़्यादा करते हैं और आप देख रहे हैं कि हमारा पैसा भी गिर रहा है डॉलर के मुकाबले। यूरोपीय संघ में ऊर्जा संकट भी विकास के लिए एक बाधा के रूप में कार्य करता है। चीन, जिसे कभी वैश्विक आर्थिक विकास का नेतृत्व करना चाहिए था, ने शून्य कोविड नीति के कारण प्रतिबंधों की घोषणा करना जारी रखा। और भारत के पक्ष में काम करने वाले कारक देखें तो मजबूत संबंधों के साथ विविध अर्थव्यवस्था, यानी कि भारतीय अर्थव्यवस्था पिछले पचास वर्षों में लगातार बढ़ी है और अर्थव्यवस्था अच्छी तरह से विविध और अन्य देशों के साथ मजबूत व्यापारिक संबंध है हमारे। नई तकनीकों को अपनाना, भारत में प्रौद्योगिकी अपनाने की बड़ी भूख है। विनिर्माण और वित्तीय क्षेत्र की गोद लेने की दर में वृद्धि हुई है, इससे उत्पादकता में सुधार सुधार हुआ है, जबकि उत्पादन लागत में कमी आई, गुणवत्ता में सुधार हुआ है। इन कारकों ने लाभप्रदता को बढ़ाया है और इसलिए नवाचार में निवेश में वृद्धि हुई। ऑफशोरिंग अवसर, कोविड नाइन्टीन के कारण दूरस्थ टीमों की कार्य संस्कृति में एक धर्मनिरपेक्ष बदलाव आया है। यह भारत के पक्ष में, क्योंकि विकसित देशों के व्यवसायों को भारत में रहने वाले लोगों के साथ काम करना अधिक लगाव प्रभावी लगता है। युवा आबादी, तो आप सभी जानते हैं कि भारत की युवा आबादी है, अब इसका आप फायदा उठा पाते हैं या नहीं। भारत में दुनिया की सबसे बड़ी युवा आबादी लगभग तीन सौ छप्पन मिलियन है, चौंसठ प्रतिशत पर। भारत की कामकाजी आबादी का उच्च प्रतिशत न होकर सकल घरेलू उत्पाद और प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि में योगदान देता है, बल्कि कंपनियों को लक्षित और फलने फूलने के लिए एक बड़े ग्राहक आधार का भी प्रतिनिधित्व करता है। अब आप देखिए, काम करने के लिए युवा भी आपके पास हैं और खरीदने के लिए बाजार भी आपके पास है। अब इसका आप लोग किस तरह से भारत फायदा उठा पाता है, ये तो दैनिक आने वाला वक्त ही बताएगा।
नवीकरणीय ऊर्जा, भारत की स्थापित बिजली क्षमता का लगभग 40 प्रतिशत पहले से ही गैर जीवाश्म ईंधन स्रोतों से आता है। नवीकरणीय ऊर्जा के लिए यह स्विच व्यक्तियों और व्यवसायों के लिए लागत कम करता है और आयात पर देश की निर्भरता को कम करता है। देखिए, नवीकरणीय ऊर्जा कहने का मतलब होता है कि नए नए हम लोग साधन ऊर्जा के लिए देख रहे हैं, जैसे सौर ऊर्जा हो, पानी से ऊर्जा बनाने की बात हो, क्योंकि आपको मालूम है वायु से ऊर्जा बनाने की बात हो, क्योंकि तेल हो, कच्चा तेल हो, कोयला हो, एक समय के बाद ये सब कुछ खत्म हो जाएगा, लेकिन ऊर्जा की जरूरत तो हमें तब भी पड़ेगी। और कच्चे तेल पर आप देखिए कि हम लोग अधिकतर आयात करते हैं, हमारे पास अपने यहाँ इस तरह का कोई उपाय नहीं है, संसाधन नहीं है। इसमें आगे की राय क्या हो सकती है? तो मजबूत आर्थिक बुनियाद के साथ भारत पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनने की राय पर है। सरकार को अत्यधिक प्रयास करने चाहिए और उन प्रमुख चुनौतियों का समाधान करना चाहिए जो भारत और उसके पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था के महत्वाकांक्षी सपने के बीच बाधा उत्पन्न कर रहे हैं। समान अवसर उपलब्ध करने चाहिए और रोजगार पैदा करने, मुद्रास्फीति पर अंकुश लगाने और व्यापक आर्थिक स्थिरता को बनाए रखने और डॉलर रुपया विनिमय दर को स्थिर करके विदेशी निवेश को बढ़ाने के लिए काम करना चाहिए। रुपये का अंतर्राष्ट्रीयकरण की इस दिशा में काम कर सकता है, इसलिए पूर्ण प्रयास करना चाहिए, यानी कि हमारा जो व्यापार हो रहा है उसका वो भी रुपये में हो, डॉलर में कम होना चाहिए। सीमा पार लेन देन में रुपये का उपयोग भारतीय मुद्रा के लिए विनिमय जोखिम को कम भी कर सक, करता है। अब आप देखिए नॉमिनल सकल घरेलू उत्पाद की बात कर लीजिए। नॉमिनल सकल घरेलू उत्पाद शब्द वर्तमान बाजार मूल्यों पर मूल्यांकित सकल घरेलू उत्पाद को संदर्भित करता है जीडीपी को। जीडीपी किसी देश में उत्पादित सभी वस्तुओं और सेवाओं का मौद्रिक मूल्य होता है और नॉमिनल जीडीपी वास्तविक जीडीपी से इस मायने में भिन्न है कि पहले वाले में मुद्रा स्फीति के कारण कीमतों में बदलाव शामिल नहीं है। चूंकि नॉमिनल जीडीपी एक अवधि से दूसरी अवधि की तुलना करने पर बढ़ती कीमतों की गति से को दूर नहीं करता है, यह वृद्धि के आंकड़ों को बताता है। साल दर साल बढ़ते नाममात्र जीडीपी उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं की संख्या में वृद्धि के विपरीत कीमतों में वृद्धि को दर्शाता है। वहीं पीपीपी की बात करें, यानी कि क्रय शक्ति समानता की बात करें, तो इसमें आप देखेंगे कि पीपीपी मैक्रो इकोनॉमिक विश्लेषकों द्वारा उपयोग किया जाने वाला एक लोकप्रिय मैट्रिक है, जो बास्केट ऑफ गुड गुड्स दृष्टिकोण के माध्यम से विभिन्न देशों की मुद्राओं की तुलना करता है। और क्रय शक्ति समानता अर्थशास्त्रियों को देश के बीच आर्थिक उत्पादकता और जीवन स्तर की तुलना करने की अनुमति देता है। और पीपीपी विभिन्न देशों में कीमतों का माप है, जो देश की मुद्राओं की पूर्ण क्रय शक्ति का की तुलना करने के लिए विशिष्ट वस्तुओं की कीमतों का उपयोग करता है। और पीपीपी प्रभावी रूप से एक स्थान पर वस्तुओं की एक टोकरी की कीमत को अलग-अलग स्थान पर वस्तुओं की टोकरी की कीमत विभाजित कर, करने का अनुपात है। यानी कि हमारे यहाँ आप देखिए सेब किस कीमत में मिल रहा है, अमेरिका में किस तरह से मिल रहा है, यही बात हो रही टोकरी। क्रय शक्ति क्षमता संकेतक का उपयोग अर्थव्यवस्था के उनके घरेलू उत्पाद, श्रम उत्पादकता और वास्तविक व्यक्तिगत खपत के संबंध में तुलना करने, कुछ मामलों में मूल्य अभिसरण का विश्लेषण करने और स्थानों के बीच रहने की लागत की तुलना करने के लिए किया जा सकता है।
तो यही कहानी है आपकी किसकी, 5 ट्रिलियन यानी कि 5 ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था की। अब आप लोग एक टॉपिक देखेंगे तो आप लोग UPSC की तैयारी कर रहे होंगे तो पेपर 3 से जुड़ जाएगा आपका ये, और आपका प्रीलिम्स के लिए भी महत्वपूर्ण हो जाएगा। तो इस तरह की टॉपिक के बारे में एक सामान्य जानकारी आप लोग रखा करिएगा। और NCERT आप लोगों ने पढ़ी होगी और नहीं पढ़ी है तो आप लोग ज़रूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है।